आज हमारे बीच में पधारे भारत के महामईम राश्पती मौदे उपराश्पती जी, यशर स्वी प्रधान मंती जी, संसद्य कारे मंती जी, सभी मंती मंडल के माननी सदश्य गण, सभी सांसद गण, देवे और सर्जनों, आज संसद्भवन के इस एत्यासिक केंद्रिय कक्ष में, आज हम सब भारतिय सविधान की सत्रवी वर्ष घाड के एत्यासिक अवसर पर एकितित हुएं, सत्तर वर्ष पूर, आज के दिन 26 नौंबर 1949 को इसी केंद्रिय कक्ष में, भारत के सविधान को अंगिकार किया गया था, आज के दिन एक नया इतियास रचा गया था, जिसकी मधूर इसमर्तियां अब भी हमारे मन में ताजा है, आज के पावन अवसर पर मैं भारतिय सविधान को शर्षत नमन करता हूँ, मैं नमन करता हूँ उन सभी सविधान निर्माताओं का, जिनके परिश्यम और अप्रतिमी योगदान से हमारा अनुठा सविधान अस्तितिमाया, आज से साथ दशकपूर, जब हमें स्वतनता मिली थी, तब हमारे सामने भारत के निर्मान की महती जिम्मेदारी थी, तब उस दावित को स्विकार करते हूँ, देश की जनता ने भारत की सविधान सभा को महत्पून कारे की जिम्मेदारी दी थी, इसके बाद भीम राओ, अम्बेटकर जी एंव सविधान सबा के सभी मनिश्यों के अथक प्यासों से संपूर्ण भारत की आशाओं और उमिद्वों के परतीक के सरूप में भारत का सविधान निर्मान हुआ हमारा सविधान भारतिय संस्कति और सभीता के विकास की उतकष्ट अभिविक्ति है यह हमारे आदर्निय पुर्वजों की दिव्य संकल्प का शंकवाद है इसले पईत्र भी है और शधा का पात्र भी है बीते सत्र सालों में सविधान ने देश की विकास यात्रा में विशिष्ट भूमी का निभाई है लेकिन साथ दक्षकों के दोरान हमारे सामने नई चुनोतियों भी है और नई अवसर भी आये हैं तेजी से बदलती हुई अंतराष्टी परिस्तियों में हमारा सविधान आज भी हमारा संबल है नई प्रोध्योगिक और सूचना तक्निकी से उत्पन इस्तितियों से निमटने में हमारा सविधान हमें मारदशन प्रधान करेगा ऐसा मेरा विश्वास है लेकिन इसके दिवस को करतवे पर के रूप में मनाएं और एक नई शुरुवात करें सविधान ने हम सब को मोलिक अधिकारों की रूप में कई परकार की शक्तियां दिये लेकिन हमें सद्यों ये याद रखना चाहिए कि मोलिक अधिकारों के साथ सविधान ने हमारे ले कुछ मोलिक करत अपने रोज मर्रा के आचरन में उतारें तो हम बहुत जल्दी एक नए भारत का निर्मान कर सकते हैं। सब देश व्यासें से यही अपिक्षा की जाती है कि हम स्विधान का पालन करें, उसके आदश और स्वस्ताओं का आदर करें। हम भारत की संपर्भूता, एकता, अखंता की रक्षा करें और उसे अशुन बनाए रखें। हम देश की रक्षा और राष्ट की सेवा करें। दियो शक्तियों के प्रयोग का एक जरूरी शर्थ है। मुलिक करतियों के पालन से राष्ट की अधिकांश समश्याओं का समाधान हो सकता है। सविधान में उल्ले किये गए मुलिक करतियों में हमें उन आदर्शों और मुल्यों की याद दिलाते हैं, जिनोंने संता सग्राम में हमें प्रेद किया है। देश की संप्रभूता को बनाए रखने का दर्शन दिया है। और देश में सम्रफ्टा की बहार चलाई है। लेकिन करतियों से मूखोकर सिर्फ अधिकारों की बात करने से एक प्रकार का असंतुलन पेदा होता है। इस असंतुलन के कारण देश की विकास में बादाएं आती हैं और विकास की गती धीमी होती है। आज संसत के दोनों सद्नों के प्रदितियां उपस्तित हैं मेरा आप सभी से निवदन है कि आप इस बात पर आम रहें बनाएं कि अनुचीत का पारण स्रीप विये का धीन नहरे जाए हम समय आ गया है कि हम सभी सांसत देश के सामने एक ऐसा आदर्ष पस्तुत करें जा अधीकारियों के साथ साथ हम अपने कृतवियों का स्वरन भी करें और दूसरों को भी कराएं साथियों भारत का सभीधान बस कुछ कानून और निमों के एक लिखित कताब नहीं है भारत का सभीधान हमारे राष्ट की चेतना वादर्षों और सामुइक सपनों वाशाओं का प्रतिभिम्भ है इसलिए हमें सभीधान को अपना पत्पतरशक बनाये रखना है हमें सभीधान को रश्टनाच में प्योग करते हुए नए भारत की नई तस्वीर बनानी होगी और ये जिम्मेदारी हम सब के कंदों पर है आए आज हम इस गोरोंपूर अफसर पर हम भारती सभीधान के दिखाए गए रास्ते पे चलती हुए नए भारत के निर्मान का संक्रपने जैहिन